तो क्लास, आज हम बुक से पढ़ने वाले हैं, बिकास मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं वो सारा कंटेंड टाइप करूँ, तो जल्द जल्दी मैं आपको बुक से करा रही हूं, क्योंकि आपके एक्जाम्स भी हैं, तो ongoing हम अभी चेक कर रहे हैं, इंटरफीस Python with SQL, Python और SQL का combination, यानि की Python और SQL साथ में कैसे काम करते हैं, क्यों करते हैं, यह देखने वाले हैं, the first thing is, SQL किसले काम आता है, तो SQL डेटाबेस बनाने के लिए काम आता है, कोई भी आपकी टेबल है, तो वो आपका क्या है, डेटाबेस है, डेटाबेस किस तरह का, अगर आप किसी hospital में ज connectivity Q0, the data inputted by the user along with generated output is displayed but not stole, because all program execution take place inside the RAM, which is temporary memory, यानि की, जो भी आप data input करते हो, जैसे कि आप सपोस करो किसी website पे गए, आपने data input किया, कोई भी data डाला अपने, ठीक आपना एक form भरा, आपने data input कर दिया, submit button पे click कर दिया, and then what, वो कुछ time तक रहेगा, जब तक कि आप उसको screen पे देख रहे हो, अगर उसको, आप जैसी screen shutdown करते हो, वो data गायब हो जाते है, अगर आप example हो, simple सी word file का, word file आप एक बना रहे है, आपने उसमें क्या किया, एक word file create की, जब तक आप उसने word, MS word को open करके रखा हुआ है, तब तक आपको वो file display हो रहे है, जैसे ही आप उसको off कर करेंगे, तब वैसे ही वो file क्या हो जाएगी, क्यों, क्योंकि आपने backend में storage नहीं रखी, तो उस storage के लिए हम क्या करते है, python और mysql की connectivity कराते है, python से हम webpage create करा रहे है, और mysql से हम backend में database create करा रहे है, fine, they can't be retrieved since they are not saved on hard disk, यानि कि आप database को retrieve नहीं कर सकते है, जो भी आपने अगर वो कहीं save ही नहीं होगा, तो आप fetch कहां से करोगी, ठीक है, तो इसलिए वो save होना जरूरी है, does the application is executed, it requires new set from input from, अगर आप ऐसा नहीं करोगे, तो बार बार आपको वही same data repeat करना पड़ेगा, तो ऐसा ना हो, इसके लिए आप क्या करोगे, backend में database को create करोगे, next is, database में आपको बता चुकी हूँ, जो python आपकी है, वो front-end language है, और जो आपको mysql है, वो backend language है, यह backend में काम करता है, ठीक है, an application usually stores a lot of data in the form of database, which is not directly accessible to the user, यह किसी user को directly accessible to the user, यह किसी user को directly accessible होता है, अगर आप किसी website को visit कर रहे हैं, तो आपको उसका database का directly link नहीं है, उसका database कौन दे पार्ट से है, उसको underline, जो भी main points है, उनको underline कर रखा है, ठीक है, तो उसके अलावा आपको कुछ पढ़ने की जोगती है, जितने भी main points कवर करने है, मैं already underline कर चुकी हूँ, और यह मैं आपको करा रही हूँ, पृति अरोडा की book से, तो आप इस book को refer कर सकते हैं, for this, अग portion आपके पास आ सकता है, कि Python की जो जरूरत क्यों पढ़ती है, Python क्यों other languages से जादा बेटर है, तो programming in Python is arguably more efficient and faster, efficient है, faster है, faster है, faster क्यों है, क्योंकि आपको यहाँ पे less code में more output मिल रहा है, आप थोड़ा सा काम कर रहे हैं, और आपको output में जादा चीजे मिल रही है, ठीक है, Python is famous for portability, portable मतलब एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे आपको इसको easily carry कर सकते हो, it is platform independent, यह किसी ऐसा नहीं है, individual platform पे काम नहीं करता है, सारे platform पे काम करता है, यह points आपको 101% आने चाहिए, Python support SQL cursor, SQL की cursor को support करता है, अब cursor क्या है, वो हम आगे के chapter में देखेंगे, Python support relational database system, यानि कि जो भी relational database है, आपका rdms, rdbms है, उसका support करता है, ठीक है, relational database क्या होता है, जब भी आप किसी दो table को, या more than two tables को आपस में connect करते हैं, using foreign key and all, तो वो आपका किसमें आएगा, relational database में, fine, अब पहली चीज जो आपको इस chapter में से आ सकती है, वो है steps, ठीक है, तो the first one is, we must download separate dbi, ये सब आपको नहीं करना है, ठीक है, मैं आपको clearly बता देती हूँ कि आपको कौन-कौन से points बता होने चीए, जैसे कि आपको क्या चाहिए, we have to install mysql connector, यहाँ पे आपको mysql connector install करना है सबसे पहले, ठीक है, then the second step is, अगर आपके पास mysql का connector आ गया, उसके बाद आपने path set कर लिया है, ठीक है, उसके बाद आप क्या करेंगे, mpip install mysql connector, ये आपका क्या होगा, step second होगा, ये आपका क्या होगा, step second क्यों सा, कि mpip install mysql connector, फाइन, आपका step third में क्या आएगा type mysql connector using python shell, आप python shell को open करेंगे, और उसमें क्या type करेंगे, import mysql connector, ये आपके तीन step होगा, ठीक है, फिर उसके बाद download python 3x, ये तो आप जैसे कि python कोई भी आप use कर रहे है, कोई भी version, ठीक है, x का मतलब है कोई भी version हो सकता है, फिर उसके बाद, एक mysql API use करेंगे, executable file है इसको install करेंगे, install python mysql connector, now connect mysql server using python, ये आपके step 3 के बाद, 4, 5, 6, 7, 7 steps, ये आप as it is learn करोगे, ठीक है, मैं आपको shortcut में बता चुकी हूँ, क्या क्या learn करना है, क्या क्या नहीं, ये line आपको लिखनी है, import mysql, ये आपको python shell, this, जो भी आप set path को set कर लोगे, तो कौन सी command fine, okay, अब यहाँ पे आपको एक next format, page number 240 पे, जो ये क्या है, steps for creating database connectivity application, यानि कि आप क्या कर रहे हो, वहाँ पे आपने installation process देगा, अब यहाँ पे क्या कर रहे हो, आप उसको database की connectivity application को create कर रहे हो, जैसे कि आपने python को start किया, जो भी packages है, मैं आपको बता चुकी हो, import करते हो, establish करोगे, फिर cursor object को create करोगे, फिर एक query को execute करोगे, data extract करोगे, clean up करोगे, ये सारा क्या है, जब आप installation कर लोगे, और python और mysql आपके install हो जाएंगे, connect हो जाएंगे, तो उनको साथ में work कैसे करेंगे, यानि कि साथ में वह work कराने के लिए, step for creating database connectivity, यानि कि आप database connectivity के application बनान ठीक है, अब सबसे वहले हम प्रोग्राम पढ़ने आले हैं, ठीक है, page number 241, practical implementation 1, अब अगर आप ये देखोगे, दो चीजे में आपको अलड़ी बता चुकी हूँ, एक installation का steps, और एक आप जो ये प्रोग्रामिंग करोगे, उस टाइम पे आपको कौन-कौन से step फॉलो करने ह अपनी प्रोग्रामिंग को execute करने के लिए, ठीक है, तो next one is, open a new script file in python, type the following script and then run it, यानि कि आप एक python, जब connectivity आपकी हो जाएगी, उसके बाद आपको क्या करना है, पाइथन में एक नया विंडो खोलना है, और उस विंडो में ये सारी चीजे टाइप करने है, अब ये सारी इंपोर्ट mysql.connector, यानि कि आप यहां पर क्या इंपोर्ट करें, mysql.connector, जब भी आप नंपी करते हैं, तो import नंपी किया, जब आपने कुछ और शीज़ी की, तो जो जिसकी ज़रूत होती है, उसके according इंपोर्ट करते हो, तो आपको यहां पर connection करना है, किस से, SQL का connection करन हो, ठीक है, अब यह आपका code है, mysql.connector, .connect, यानि कि mysql.connector, जो भी आपने import यहां पर किया है, अब नंपी मि क्या करते थे, आप यहां पर करते थे, import nump as np, ठीक है, तो यहां पर आप np. करके लेके चल देते, बट आपने यहां पर import mysql.connector लिया, तो आपने इसको य हो रहे है, एक software से दूसरे software को connect कर रहे है, यूजर कौन सा होगा हमारा root, यानि कि user जो भी है अभी root है, और password null, यानि कि अभी हमने password कुछ नहीं रखा है, print mydb, ठीक है, now, next one is that, कि इसके print के बाद आपको क्या output आ रहा है, mysql.connector, connection, mysql.connect object, यानि कि यहां पर जो आपक object है, ये, ये जो numbers होते हैं, ये hexadecimal में होते हैं, ठीक है, यहां पर आपका object connect हो चुका है, अब ये जितना portion मैंने underline कर रखा है, आप प्लीज इसे देख लो, इसमें, उसने कुछ अलग नहीं बताया है, जो चीजे मैंने यहां explain की है, वही सारी चीजे उन्होंने यहां प python db api, ठीक है, create the object of a class called cursor, that allows python code to execute database command in a database session, यानि कि cursor ही वो चीज है, जिसमें python के अंदर आप किसी भी SQL के, जो query है, उसको run कर आ सकते हैं, यानि कि किसके थूप, अगर मैं बोलू python, और फिर बोलती हूँ मैं SQL, ठीक है, python और SQL, अब python को, सिर्फ python पता है, SQL वाले को सिर्फ SQL बता है, ठीक है, तो दोनों की connectivity के लिए मुझे एक mediator तो चाहिए, दोनों connect हो गए, बट दोनों में mediator कौन बनेगा, तो mediator होगा हमारा cursor, ठीक है, अब cursors are created by connection, by the connection.cursor method, इससे हम अपना cursor create करते है, they are bound to the connection for lifetime and all the commands are executed in the context of database session wrapped by the connection, यानि कि cursor कैसे create होगा, connection.cursor से create होगा, और फिर हर एक command को वो SQL की execute करेगा, now next one, use mysql connector.connect, ये किसके लिए, आप connection के लिए, फिर उसके बाद cursor को create करोगे, फिर cursor में आप जो value है execute करोगे, और उसके बाद cursor को close करोगे, ये कैसे करना है, ये हम देखते हैं, मैं point to point बात कर रहे हूँ, क्योंकि ज़ से बहले हम database create करेंगे, जब भी आप SQL में भी देखते हो, आप tables बनाते हो, बद टेबल बनाने से पहले आप क्या बनाते हो, database बनाते हो, वो database कैसे बना होगे, तो create database school, ये आपकी SQL की command है, अब इस SQL command को आप Python में कैसे रन करोगे, वो देखते हैं, to create a new database school from Python to mysql, okay, आपने क्या किया, import mysql.connector, ये क्यों किया, क्योंकि हमें mysql से connectivity चाहिए, mydb is equal to mysql.connector.connect, ये line, ये जो दो line है, ये आपको हर जगा देखने को मिल जाएगी, चिक है, अब आपको mycursor, ये आपको कोई भी variable name है, यहापे आप कोई भी name ले सकते हो, सिभा एक cursor के, क्यों, क्य क्या है, आपका एक keyword है, आप उसको यहाँ use ने कर सकते है, आप my cursor use कर लो, m cursor use कर लो, कोई भी चीज, ये आपका एक variable name है, fine, इसमें आपने क्या, इस variable को क्या value दे रहे हो, कि ये जो mydb है, यहाँ पे आपने create किया है, उसका, ये mydb है, यहाँ जो आपने create किया है, इसका cursor है, इसका नाम क्या रखा आपने my cursor, अब my cursor.execute, my cursor जो value है, उसमें आप क्या execute करा रहे है, value create database school, तो आप देख सकते हो, यहाँ तक जो मैं काम कर रही थी, वहाँ पाइथन में काम कर रही थी, इस last statement में, जो मैं value execute करा रही हूँ, उसमें जो मैंने अपनी definition लिखी है, वो क SQL की query है, वो भी inverted commas बे, fine, अब यहाँ पे जितना portion है, आप चाहो तो underline कर सकते हो, मैंने यह सारे चीज़े underline कर रखी है, ठीक है, मैं सारी चीज़े आपको बता चुकी हूँ, कौन सी command किसले काम आ रहे है, और कौन सी command का क्या use है, ठीक है, मैंने underline कर रहे है, बच्चे आपके एक्जाम में कुछ नहीं आने वाला है, अब हम practical implementation 3 देखते हैं, page 245, अब हम यह देख रहे है, whether the database has been created or not using python interface, अब हमने database create किया था, अब हुआ या नहीं हुआ, वो हम कैसे चेक करेंगे, ठीक है, जैसे कि आप कोई फाइल बनाते हो, तो आप उसको जाके revisit करते हो, क same thing, यह तीन लाइन में आप दुबारा repeat नहीं करने वाली हूँ, import वाली, mydv वाली और mycursor वाली, यहां तक आपने क्या create किया है, cursor create किया है, fine, next is mycursor.execute show database, पहले आपने क्या किया, create database, database का नाम, अब आप क्या करो show database, यह कमांड आपकी SQL की है, python की कोई कमांड नहीं है इन में से, fine, अब आपने किया show database, for x in mycursor, यह जो mycursor है, यह किसको visit कर रहा है, इसको visit कर रहा है, यानि कि जो भी show database में value गई, वो कहां पर आई, mycursor के पास, और mycursor से value कौन ले रहा है, x, जैसे कि my, अब database है, आपके file, आप database बना है, तो ऐसा तो नहीं है कि वो एक database होगा, multiple databases हो सकते हैं, अब multiple database है, तो मुझे अगर, जैसे 0 number पे कौन सा database है, 1 number पे कौन सा database है, 2 number पे कौन सा database है, तो उसके लिए मुझे किसकी ज़रुत पड़ेगी, for loop की, कि जब तक mycursor में database की नाम है, तब तक मेरा x में क्या आती जाएंगी, value आती जाएंगी, और at last मे क्या करूंगी, उस value को print कराती जाओंगी, ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हो, output में, 1, 2, 3, 4, 5, 5 database है, पहले x की value थी, information schema, mycursor में value थी, mycursor में सारी values है, बट print कराने के लिए मुझे कुछ तो चाहिए, कोई ना कोई variable तो चाहिए, तो वो variable मेरा कौन बनेगा, x और फिर वही variable मेरी values को print कराएगा, एक एक करके, ठीक है, जब तक उसमें value हो, जैसी value खतम होगी, वो program terminate हो जाएगा, जैसी यहाँ test underscore db के बाद program terminate हो चुका है, ठीक है, यहाँ पे और लड़ी मैं सब कुछ underline कर चुक हूँ, आप चाहो तो जो भी आप underline करना चाहो, कर सकते हो, अब to create practical implementation 4, page number 246, ठीक है, to create a table student inside the database school, using python script mode as an interface, ठीक है, अब क्या गर रहे हो, तुम यहाँ table create कर रहे हो, ठीक है, तो import mysql.connector, mydb equal to, यह वही चीज़ है, सारी चीज़, ठीक है, यहाँ पे cursor आपका create हो रहे है, अब आपको table create करने है, table create करने के लिए मैं आपको अपनी asql की वीडियो में बढ़ता चुकी हूँ, कैसे create करते हैं, और यहाँ पे भी आप देख लो, कि यह पूर column name, फिर उसका data type, और फिर उसकी constraints, ठीक है, column name, data type, column name, data type, column name, data type, और यह close कर दिया गया, ठीक है, तो इससे आपका क्या create होगा, एक नई table create होगी, fine, अब यहाँ last देखो, practical implementation 5, यहाँ तक आपका my cursor है, अब आपने जो table बनाए, वो tables आपको देखनी भी तो है, ठीक है, आपने database देखने के लिए भी लगाया, आप table देखने के लिए भी लगा रहे हो, क्यों लगा रहे हो, क्योंकि आपके पास यह surety नहीं है, कि आपके पास कितने number of table वहाँ पे saved है, ऐसा नहीं है कि उस system पे कोई और user काम नहीं कर रहा है, तो उसने कोई और table सेवनी की होगी, इसे लिए आप क्या कर रहे हो, बार-बार जो है, for look चला रहे हो, कि हाँ जितनी भी existing table है, उनकी मुझे list आ जाए, तो इसके लिए आपने क्या किया, mycursor.execute.showtable, यह आपकी SQL की command है, for x in mycursor, print x, यानि कि x की जो value है, mycursor में, वो क्या कर रहे हैं, उसको print करा रहे है, fine, अब देखो, यहाँ पे एक ही value थी, ठीक है, जो हमारा x की value थी, सिर्फ एक table है, वहाँ पे वो भी student नाम की, तो उसने एक को print कराया, वो terminate हो गया, ठीक है, वहाँ पे जितने numbers of table होगी, उन सबको वो print कराके, program terminate हो जाएगा, fine, अब practical implementation 6 देखते हैं, अब यहाँ तक कर रहे है, ठीक है, new column के लिए कौन सी command यूज होती है, alter command यूज होती है, अब alter command के लिए आप क्या करोगे, सेम चीजे, execute alter table, table का नाम, add, यानि कि new column add कर रहे हो, तो add, column का नाम क्या है, marks, और column का data type क्या है, int, fine, next is, modify structure student table using python script, यानि कि अब आप क्या कर रहे हो, structure जो भी आप आपने change किया है, उसको देखना है, तो उसकी जो command होती है, DESC student, DESC student, जब आप लिखते हो, select start from student, तो वो student का data दिखाते है, कि हाँ, उसमें column के name क्या है, और rows में data क्या है, but DESC student जब भी आप लिखते हो, वो ये दिखाएगा, कि हाँ, जो column के name है, उनका data type क्या है, उनका constraint क् describe, fine, तो यहां तक आपका mydb.cursor है, mycursor.execute.dsc student, अब उसमें अगर एक table है, तो एक table में multiple columns होंगे, तो उस multiple columns के लिए मैं किसले use कर रही हूँ, x use कर रही हूँ, my cursor में, चिक है, print x, अब यहां पर आप देख लो, सबसे पहले table का नाम है, फिर उनके data type है, फिर no, yes, यह आपके कुछ constraints है, यह primary की है, ठीक है, अगर इसमें कुछ extra value देनी है, वो none है, और यह values, ठीक है, याने कि इसने क्या दिया, जो भी मैंने table को create किया था, इसने इसमें एक और column को add कर दिय है, और बाकी चीज़े यहां पर same है, तो DESC में क्या आपको show करेगा, DESC में table का data show करेगा, उसके data type और constraints के साथ, अब practical implementation 8, insert a record, अब आप table बनाते हो, तो उसमे data भी तो insert करना है, rows भी तो insert करना है, अभी तक आपने जो किया, उसमें क्या किया, सिर्फ आपने columns insert की, ठीक है, तो अब हम rows insert करते है, यहां तक आपका same है, execute insert into, यह आप जानते होंगे, कि SQL में किसी को भी data insert करने के लिए, हम कौन सी command use करते है, insert into student values, जो भी आपकी values आई, ठीक है, mydb.commit, अब सबसे main चीज़ की यहां commit क्यों आया, ठीक है, तो commit वगेरा मैं आपको समझा देती हूँ, एक commit होता है, और एक होता है rollback, ठीक है, commit किसले होता है, अगर मैं आपको simple example देती हूँ, एक bank की transaction होती है, ठीक है, एक जगा से दूसरी जगा आप transaction कर रहे हैं, आप अपने bank से, अपने friend के bank को, ठीक है, आपके bank से कोई भी पैसे होते हैं, वो cut गए, ठीक है, बट आपके friend के account में नहीं गए, so that's a problem, ठीक है, कोई भी connectivity issue आ रहा है, life चली गई है, कोई भी वज़े से, ठीक है, आपके यहां से कट गए, बट यहां तक नहीं पहुचे, so that's a major problem, अगर आप भी कहीं पे shopping भी कर रहे हैं, आपके account से पैसे कट गए, बट वो जो भी आपके custom, जो vendor है, तो इसलिए क्या होता है, rollback, यानि कि अगर मेरी transaction मेने शुरू की है, और वो transaction मेरी complete नहीं हुई, तो मेरे account में मेरे पैसे क्या होंगे, वापस आ जाएंगे, ठीक है, यह हमारे पास पहला option है, दूसरा option commit, मैंने अपने friend के account में पैसे भेजे, मेरे account से पैसे कट गए, वहा यहां पे दूसरा step, यानि कि चीजे क्या होती है, commit, जहां तक मुझे अपना data save करना है, वहां में commit करती हूँ, और यह हम यहां पे देखे, कि कैसे करना है, अब सबसे पहले हमने क्या किया, insert किया value, और मैंने क्या किया, mydb.commit, मतलब commit का मतलब मैं यह चाहती हूँ, कि मेर data यहां तक commit हो जाए, save हो जाए, ठीक है, इसके बाद यहां एक नई चीज आई है, mycursor.rowcount record inserted, यानि कि my cursor में आप क्या count कर रहे है, rows को count कर रहे है, कितनी आपकी row insert हूई, जैसे कि आपने यहां पे कितनी row insert की, एक row insert की, ठीक है, आप यहां multiple rows भी insert कर सकते थे, 10, 12, 15, जित row record inserted, जो record inserted है, वो तो यहां से as it is, जो print हो रहा है, क्योंकि आपकी यह string है, ठीक है, row count, इस row count की वज़े से है, कि कितनी record insert हूई, तो one record insert हूई, ठीक है, अब commit or rollback हम इस program में भी एक बार देखते हैं, अब यहां पे आप देख लो, कि यहां पे 1, 2, 3, 4, 5, 5 record आपके insert हो र second record के बाद मैं आपे rollback लिख देती हूँ, after then क्या होगा, जो भी मेरे 2 record insert हुए थे, वो save नहीं होंगे, और मैं कहां पहुंचाओंगी, पहले step पे पहुंचाओंगी, ठीक है, अब ऐसा हो सकता है, कि मैं तीसरा record लिख रही थी, और उसके बाद light चलीगे, ठीक है, तो मैंने commit तो किया नहीं, मैंने उसको save नहीं किया, जैसी कि आप word में काम कर रहे हो, आप हर 10 मिनट बाद word को save कर रहे हो, तो आपका data save हो रहा है, आपने word पे काम कर रहे हो, एचानक से light चली जाती हो, तो आपका क्या हुआ, data save नहीं हुआ, सारा data lost हो गया, ठीक ह अगर मैं यहां commit कर रहे हूँ, तो तब मेरा data save होगा, बट अगर मैं यहां पे commit कर रहे हूँ, आगे मैंने 2 line लिखी, बट वो 2 line save रहे हुए, light चली गई, तो मेरा data कहां पे पहुँच आएगा, जहां मैंने last commit किया था, जहां मैंने last data save किया था, ठीक है, तो वो rollback हो सेव करना है में वहाभ कमिट mean को यूज कर सकते हैं रोल बैक जहां पर आपको changes अपने revert करने हैं जैसे हम undo यू 점ि अपको कहां तक ले जाता है य अजम कि अलब कहता है जो भी आपने सेक्षाश तो रोल बैक और data automatically save होता है मुझे बार-बार commit करने की ज़रूद नहीं पड़ती अगर मेरा auto commit off है तो मुझे बार-बार data commit करने की ज़रूद पड़ेगी तो that is the use of auto commit यह आ सकता है ठीक है तो यह theory में भी एक marks की question में आते है अब यह syntax दिया हुआ है connection dot commit connection dot number याने की यहां पर जो भी connection का नाम होगा आपका ठीक है अब यहां पर कुछ पहले मैं यहां पर आपको बताऊंगी फिर आपको प्रोग्राम से इंट्रिड्यूस कराऊंगी read operation तीन टाइप्स के आपके यहां read operation है एक fetch one ठीक है एक fetch all ठीक है दो types के हैं fetch one और fetch all अगर मैं बोलती हूँ fetch one मैं बोल रही हूँ आप से आप please वहां से एक book उठा के ले आओ तो आप क्या करोगे सिर्फ जाओगे एक book को pick up करोगे और फिर वापिस आ जाओगे और मुझे दे दोगे बट अगर मैं बोलती हूँ fetch all जितनी भी book है अब वहां तीन book हो तो आप उठाला होगे चार book हो तो आप उठाला होगे एक भी होगी तो आप उसको ले के आजाओगे तो वो क्या होता है मेरा fetch all यानि कि अगर मैं table को अपना run कर रही हूँ अगर मैं बोलती हूँ fetch one तो जो भी पहला record उसके हाथ में होगा वो मुझ count करता है जो भी रो आपकी effect होई है during the execution of program फाइन अब इसका हम program देखते है प्रैक्टिकल इंप्रेमेंटेशन 10 page 250 यहां तक आप देख लो मैं करा चुक हूँ अब select star from student यहां पर आप क्या करना चाहते हो table को print कराना चाहते हो ठीक है तो table को print कराने के लिए आपने क्या किया एक नया variable लिया my record it could be anything ठीक है cursor को use कर रहे हो आप my cursor dot fetch all यानि कि जो भी आपके table में जितने भी content है आपको सब को fetch करना है ठीक है अगर आप यहां fetch one लिख देते हो जो जो भी पहली row आएगी वो उसको print कराएगा बट अगर आप यहां fetch all लिख रहे हो तो वो सारे data को fetch कर ल 12 हो सकती है 20 हो सकती है ठीक है कितनी भी हो सकती है fetch all करोगे उसके बाद for x in my record print x यानि कि my record जो भी यहां पे आपका data आया वो एके करके कहां पे जाएगा x में जाएगा और print जो होगा उस x को क्या करेगा प्रिंट कराएगा अब इसका output देख लेते हैं यहां पे आपकी कित फेच वन करती तो मेरे सिर्फ single row print होती that is 1 तरुन 23 Mumbai 398 फाइन अब प्रैक्टिकल इंप्लिमेंटेशन 11 यहां तक चीजे सेम है अब यहां पे हम star asterix भी यूज किया है हमने ठीक है अब हम specific जो columns को select कर रहे है select name, age, marks, from student, where city क्या हो Delhi हो यहां पे मैंने specific number of column भी select किये और एक condition भी दी that is जहां पे city क्या हो Delhi हो और फिर at last मैं अब भी यही कर रहे हूँ fetch all मैं चाहती तो fetch one करती तो मुझे पता है fetch one में मेरे एक ही data print होगो जो भी first occurrence होगी ठीक है फिर उसके बाद आप उसे क्या करोगे print करा दोगे next one अब delete अब तक आपने क्या कर रहा data insert किया उसको print कर आया सारी चीज़ेगी ठीक है अब हम data delete कर रहे है data delete करने के लिए आप देखो my cursor.execute करोगे delete command को use करोगे जो भी आप SQL में use करते हो same SQL का data use कर रहे है यहां पे तीन लाइन आपकी सिर्फ same चल रहे है after that जो भी आप execute करो that is your SQL की queries fine तो आपने क्या किया delete from student where role number one यानि कि student table में से उसका data delete कर दो जिसका role number one है ठीक है अब यहाँ at last next चीज़ देखो my db.commit तो आपने क्या देखा कि आपने my commit कब-कब use किया ठीक है जब आपने data insert किया और जब आपने data delete किया तो आपको इन दोन cases में कौन सी command जरूरी है use करना that is my db.commit अब यह my db क्यों लिख रहे हो क्योंकि यह आपके database का नाम है fine जो भी आपका connection का नाम है next is my cursor.row count कितनी row effect हुई यानि कि जब delete हो रहा था data दो चीज़े जब delete हो रहा है data तब कितनी row effect हुई जब insert हो रहा है data तब कितनी row effect हुई तो उसके लिए आप कौन सी command use करेंगे my cursor.row count ठीक है तो आप यहाँ देख सकते हो क्या output है one record deleted next one is practical implementation 13 my cursor.execute update select हो गया delete हो गया update command update जो भी table का नाम है set age कितनी है 28 where name विने चीक है यानि कि मुझे update करना है student का data age 28 रखनी है जहाँ पे name क्या है विने है mydb.commit और उसके बाद commit तो यानि कि तीसरा case कब आप commit यूज़ करोगे जब आप कोई चीज़ अपडेट कर रहे हो उस case में आप add एक delete और एक update तीन cases में आप क्या की यूज़ कर रहे हो commit fine print my cursor.row count record updated यानि कि जो भी आपके record कितने अपडेट हुए तो वो print करा देगा आपके अब practical implementation 14 same चीज़ अब यहां किया कर रहे हो आप commit और rollback दोनों चीज़े यूज़ कर रहे हो अब तक आपने rollback यूज़ नहीं किया था अब आप यूज़ करोगे तो यहां पर क्या है input enter the name of student whose record is to be deleted यानि कि अगर आप मेरे पास आते हो आप मुझे बोलोगे मैं मेरा data delete कर होंगी whether the record is in my whether your record is in my table or not कि आपकी जो भी record है वो मेरे पास है या नहीं है तो my cursor.execute delete from student where name nm जो यहां पर मेरे पास nm आ रहा है ठीक है मैं उसको check करूँगी कि वो है भी या नहीं है ठीक है try का मतलब है कि मैं try करूँगी कि वो data मेरे पास है या नहीं है ठीक है print my cursor.rowcount record deleted यानि कि अगर है तो वो क्या करेगा जो भी record delete हुआ है वो delete कर देगा और उसको commit कर देगा क्यूं क्यूं क्या क्या है क्यूंकि यहां पर मैं record record है delete करना है तो last में commit यूज करूँगी accept db1.rollback अब क्या है rollback क्यूंकि मेरे पास वो data है ही नहीं तो मैं delete क्या करूँगी तो यह लिए हम क्या कर देंगे rollback जहां से मैं हूँ वहीं पर आ जाओंगी तो मेरे पास कौन सा data आ जाएगा यहां पर फिर से again print हो जाएगा enter name of student whose record is to be deleted और फिर मैं उसको close कर दूँगी जो भी मेरा database है open किया मैं उसको ठीक है अब यहां पर यह आपका पूरा table है मैं यहां पर आपने क्या किया है एक function create कर रहे हूँ जहां पर आपने choice को yes लिया है by default ठीक है choice user की कोई भी हो सकती है एक user record को add कर सकता है update कर सकता है delete कर सकता है और डिस्प्ले कर सकता है ठीक है और उसको अगर exit करना है program से out जाना है तो वह exiting को select कर सकता है fine choice लोगे आप user की choice यानि कि program को वही terminate कर दो, ठीक है, else, अगर other than इनके user कुछ पी enter करता है, तो wrong input, fine, अब do you want to continue or not, यहाँ पे आप choice को पूछ रहे हो, तो choice यहाँ देखो, आपकी by default yes है, और यहाँ पे आप उसका question पूछ रहे हो, ठीक है, अगर user yes or enter करता है, that is good, otherwise, आप बहार आजाँगे program के, अब fetch data, ठीक है, यानि कि आप data को fetch करेंगे user से, import mysql connector, आप try करेंगे, जो भी आपको यहाँ तक cursor आ रहा है, फिर select start from student, यहाँ से आपने data को fetch किया, ठीक है, और उसको print करा दिया, अगर fetch नहीं हो पा रहा है, तो आप क्या देंगे, error देंगे, next is that, add data, ठीक है, add data में आप क्या करेंगे, यहाँ तक आपका cursor है, उसके बाद, यहाँ पे इनोंने cursor गलत लिया है, आप यहाँ my cursor लो, ठीक है, कोई नों को variable name लो, क्योंकि यहाँ पे यह क्या होगा आपका, एक variable name है, और यहाँ पे यहाँ पे आपका एक keyword है, तो आप keyword को variable name की तरह यूज नहीं करोगे, fine, फिर आप उसमें data क्या करोगे, add करोगे, और उसके बाद उसको commit कर दोगे, और print कर दोगे, records added, फिर आपको data अपडेट करना है, तो आप क्या करोगे, same चीज, try करोगे, कि हाँ, वो exist करता है, या नहीं करता है, ठीक है, तो आप जो भी है, चेक करोगे, अगर exist करता है, तो वो update हो जाएगा, otherwise, print e, exception as e, otherwise, जो भी है, आपको, वो exception print कर देगा, fine, next one is that, delete data, ठीक है, data को delete करने के लिए, वही चीज, आप करोगे, कि जो भी आपका delete है, delete from student, वियर नेम इस, रितु, आप, जो भी रितु, उस, जो girl का नेम है, उसका record आपको delete करना है, cursor.execute, scale, print, record, deleted, और last में, आप recording, ये program आपका इतना जरूरी नहीं है, fine, मैं आपको clear बोलती हूँ, ये program इतना जरूरी नहीं है, बट बाकी के जितने में अने programs कराए है, सारे जरूरी है, आपको data add करना आना चाहिए, delete करना आना चाहिए, और display कराना आना चाहिए, अपने, जो column में record alter करना आना चाहिए, यहाँ पे कुछ questions भी दिये हुए है, में भी आप practice कर लो, और हो सके, तो जो भी आपके NCRT के question answers है, अगर NCRT आपको मिलती है, वैसे तो NCRT available नहीं है, ठीक है, जो CBST के question answers है, वो आप practice करो, ठीक है, इससे related जो भी question answers आये है, in case अगर कोई query है, then you can comment, ओके टाटा, बाई बाई, थेंक्यू,